हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से नए वीडियो पे स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका power transistor बार बार शॉर्ट हो जा रहा है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो हमारा power transistor होता है वो बार बार क्यों शॉर्ट होता है। अगर आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते हैं तो आपको यहाँ से हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएंगे कि आखिर में शॉर्ट क्यों होता है। मेरा इसी तरह का यहाँ पे प्रॉब्लम आया हुआ है जो मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, मैं transistor को मैंने बाहर निकाल के रखा है। बाहर क्या, यहाँ पे मैं दूसरा भी transistor यहाँ पे डाल के देखा, वो भी शॉर्ट कर गया। तो इसका पीछे का रीज़न क्या है, यहाँ पे जो भी transistor लगाया जाएगा ये शॉर्ट कर देगा। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, यही चीज़ मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो उस रीज़न को अगर आप जान लेते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट इसको सॉल्व कर लेंगे ऐसे प्रॉब्लम को। यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला transistor है जो यहाँ पे लगा हुआ था। मैं आपको नंबर भी दिखाने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा वीडियो में। तो यहाँ पर ये वाला transistor लगा हुआ था, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये बार बार शॉर्ट क्यों हो रहा है, इसको ड्राइव करने के लिए यहाँ पे आईसी लगाया है। किसी किसी में transistor को यूज किया जाता है ड्राइव करने के लिए और किसी किसी में आईसी भी होता है। तो यहाँ पे आईसी को यूज किया गया है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैं दूसरा transistor जो कॉमन होता है अठारह जीरो दो power supply में यूज होता है, तो ये वाला मैंने डाल के यहाँ पे देखा था। जैसे ही लगाया ये क्या हुआ, शॉर्ट हो गया। मतलब इसको आप सीरीज में ही डाल के चेक कीजिए तो ज़्यादा बेटर होता। मैंने सीरीज में ही डाल के चेक किया था, फिर भी ये शॉर्ट हो गया। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, क्यों यहाँ पे शॉर्ट कर रहा है, तो यही चीज़ इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे जो बोर्ड है उसको मैं पलट देता हूँ और पलट के मैं आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें चेक करके दिखाता हूँ जो आपको चेक करना चाहिए। अगर आप किसी भी power transistor को लगा रहे हैं तो सबसे पहले उसको आपको चेक करना चाहिए, उसके बाद ही लगाना चाहिए। नहीं तो क्या होगा, आपका फिर से transistor उड़ेगा और बार-बार ऐसा प्रॉब्लम देखने को आपको मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे मैं बोर्ड को पलट लेता हूँ। पलटने के बाद यहाँ पर हम drive pulse check करेंगे। तो drive pulse check करना बहुत ही ज़रूरी होता है अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम आता है तो। देखिए इसमें होता क्या है, जो हमारा power transistor होता है उसको स्विचिंग करने के लिए एक transistor को यूज किया जाता है और किसी किसी बोर्ड में आईसी को यूज किया जाता है। ओके, तो यहाँ पर स्विचिंग करने के लिए आईसी को यूज किया गया है। अगर वहाँ से जो हमारा ड्राइव पल्स होगा उसमें कुछ अगर गड़बड़ होता है, जो हमारा ड्राइव पल्स मिलना चाहिए उसे अगर ज़्यादा सप्लाई देता है या कुछ और सप्लाई अगर हमारा transistor पे पहुँचता है ड्राइव के जगह पे, तो वहाँ पे क्या होगा, हमारा transistor बार बार शॉर्ट होगा और ऐसा प्रॉब्लम बना रहेगा। तो यही चीज़ इस वीडियो में मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। देखिए इसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको कैपेसिटर का जो मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है वहाँ पे आप चेक कर लीजिए कि हमारा जो सप्लाई आ रहा है वो हमारा प्रॉपर सप्लाई बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो उसको चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को सेट करना होगा 600 के डीसी के रेंज में, मतलब सबसे हाई वोल्टेज में हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद में आपका जो मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है, जहाँ पे 300 के करीब में हमारा वोल्टेज बनता है, तो उसको चेक करना होगा। तो चेक करने के लिए आपको यहाँ पे लाइन दे देते हैं, सीरीज में ही लाइन देना है, यहाँ पे आपको मेन में नहीं लगाना है। देखिए कोई भी power supply को आप बना रहे हैं तो वहाँ पे क्या कीजिए, आप सीरीज में ही चेक कीजिए, सीरीज में ही बनाने का कोशिश कीजिए, आपके लिए बेटर होगा। नहीं तो क्या होगा, हम बनाएंगे या फिर और दूसरा कुछ ख़राब हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको फिल्टर कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करा देता हूँ। यहाँ पर देखिए तीन सौ कुछ यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है माइनस में। तो यहाँ पे मेरा प्रॉब उल्टा है, मैं सीधा करके लगाता हूँ। यहाँ पर वोल्टेज देखिए तीन सौ चौंतीस पैंतीस के आसपास वोल्टेज मिल रहा है, जो हमारा प्रॉपर यहाँ पे मिलना चाहिए। तो ये हमारा ठीक है। उसके बाद में transistor के बीच वाले टर्मिनल पे हम चेक करेंगे, जो हमारा मेन फिल्टर कैपेसिटर पे सप्लाई था वही सप्लाई यहाँ पर भी देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे सही सप्लाई है, तो ये मेरा सप्लाई सही है। उसके बाद में क्या होता है, जो हमारा दो टर्मिनल होता है transistor के बाहर वाला, तो एक तो मेरा ग्राउंड होता है, उस पर कोई भी वोल्टेज आपको नहीं दिखाएगा, और एक होता है जो हमारा ड्राइव के लिए होता है। मेन चीज़ यही चेक करना होता है। तो यहाँ पे हमारा आईसी को यूज किया गया है, आईसी से हमारा ड्राइव हो रहा है, इस transistor को आईसी ड्राइव कर रहा है। किसी किसी में हमारा transistor को ही यूज किया जाता है के लिए। तो यहाँ पर हम मल्टी आ, क्या होता है, मिली वोल्ट में यहाँ पे वोल्टेज मिलता है। तो उसको चेक करने के लिए आपको मल्टीमीटर को रखना है सबसे कम रेंज में। तो जैसे मैंने यहाँ पे दो के रेंज में सिलेक्ट कर लिया है, और एक को आपको ग्राउंड करना है, ग्राउंड आपको power supply में ही रखना है, अंदर का ही ग्राउंड लेना है, बाहर का ग्राउंड नहीं लेना है। उसके बाद मैं यहाँ पर चेक करूँ तो देखिए आपको फ्लैक्चुएट करके वोल्टेज शो कर रहा होगा। तो यही चीज़ यहाँ पे गड़बड़ है, इसी के चलते हमारा power transistor बार बार शॉर्ट हो रहा है, और कितना भी power transistor यहाँ पे यूज करूँ बार बार शॉर्ट कर देगा। तो यही रीज़न है। यहाँ पे आपको जब तक फ्लैक्चुएशन जैसा वोल्टेज मिलेगा बार बार power supply का transistor शॉर्ट करेगा। और इसको आपको सही करने के लिए जो हमारा ड्राइव के लिए आईसी यूज हुआ है, उस आईसी को आपको चेंज करना होगा। आईसी से ही ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पे आपको 0.23 के आसपास यहाँ पे सप्लाई मिलना चाहिए, जो हमारा सही है। ओके, तो आपको 0.23 के आसपास मिल रहा है, तो आपका ड्राइव पल्स सही है। अगर आपका यहाँ पे फ्लैक्चुएशन जैसा वोल्टेज मिल रहा है, उससे ज़्यादा वोल्टेज मिल रहा है या कुछ और वोल्टेज मिल रहा है, तो आपका यहाँ पे प्रॉब्लम है। जब तक आपका यहाँ पे ड्राइव सही नहीं होगा तब तक आपका power transistor बार बार शॉर्ट होगा, बार बार उड़ेगा। यहाँ पर देख सकते हैं power transistor का ये वाला स्थान हो गया, एक मेरा ग्राउंड है और एक जो है आपका ट्रांसफार्मर से जुड़ा होता है, जिस पे आपको 340-50 के आसपास वोल्टेज मिलता है। ओके, और एक होता है हमारा ड्राइव के लिए जो हमारा आईसी से यहाँ पे जुड़ा हुआ है। किसी किसी में transistor को यूज किया जाता है, मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं जंपर के थ्रू इस आईसी से जुड़ा हुआ है, जो हमारा ड्राइव के लिए इस आईसी को यूज किया गया है। यहाँ पर आईसी का फॉल्ट है, अगर हम आईसी को चेंज कर दें तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ये वाला आईसी हमारे पास अवेलेबल नहीं है। अगर हम मार्केट से लेना चाहें तो मार्केट में ये वाला आईसी मिलेगा नहीं और हमारे पास ये पुराना किट में भी अवेलेबल नहीं है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए मार्केट में बहुत ही तरह का power supply मॉड्यूल आ रहे हैं, तो हमारे पास भी मॉड्यूल है, उस मॉड्यूल से मैं इसको ठीक कर सकता हूँ। वीडियो को यहाँ पे मैंने स्किप किया था, मॉड्यूल मैंने लगा लिया हूँ। सुपर मॉड्यूल जो हमारा पावर सप्लाई के लिए यूज होता है, बहुत ही ज़्यादातर ये मार्केट में चल रहा है। अगर आपका ऐसा प्रॉब्लम आता है, आईसी नहीं मिलता है या कोई पावर सप्लाई में प्रॉब्लम होता है जो आपसे बनता नहीं है, तो आप इस मॉड्यूल को यूज करके आप अपना पावर सप्लाई को ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको लगा लिया है, लगा के मैंने कनेक्शन वगैरह सब कुछ कर लिया है। मैंने यहाँ पे चेक करके अब दिखा रहा हूँ। देखिए चेक करने के लिए मैं डायरेक्ट लाइन में लगाऊंगा, क्योंकि मेरा पावर सप्लाई जो है पावर सप्लाई सही हो चुका है, मैं सीरीज़ में नहीं लगा रहा हूँ, यहाँ पे डायरेक्ट मैं लाइन दे रहा हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैंने लाइन दे दिया है। लाइन देने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इंडिकेटर जल गया है। इंडिकेटर जलने के बाद यहाँ पर स्क्रीन में देखें तो स्क्रीन में मेरा ब्लू स्क्रीन आ चुका है, जो मेरा ब्लू स्क्रीन आना चाहिए। तो मेरा टीवी ऑन हो चुका है। जो मेरा प्रॉब्लम था यहाँ पे पावर सप्लाई का transistor बार बार शॉर्ट हो रहा था, और जिसका रीज़न क्या था, रीज़न मैं इस वीडियो में बता दिया हूँ। अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम आता है तो ऐसे आप सॉल्व कर सकते हैं, आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा आपको। वीडियो अच्छा लगा एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के पास शेयर करना, और इस तरह का वीडियो पाते रहना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड कुछ नया सीखना समझना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।